हाँ जी, बस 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 बस, चलिए। थैंक यू सो मच बोल रहे हैं बच्चे, बस ठीक है, थैंक यू इज़ ओके। अब हम शुरू कर देते हैं पढ़ाई, ठीक है। आई होप हमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। कोई दिक्कत आएगी तो प्लीज़ आप, अ, इसमें मुझे बता दीजिएगा चैट बॉक्स में, एंड अकॉर्डिंगली हम कुछ प्लान कर लेंगे। प्लीज़ आप, अ, इसमें मुझे बता दीजिएगा चैट बॉक्स में, एंड अकॉर्डिंगली हम कुछ प्लान कर लेंगे। ऑलराइट, सो पॉलीमर्स में जब हम कर रहे हैं तो पॉलीमर्स में कुछ प्लान कर लेंगे। ऑलराइट, सो पॉलीमर्स में जब हम कर रहे हैं, नहीं बट मेरे सामने कोई बफर नहीं कर रही बच्चे वीडियो, मेरे सामने तो कुछ भी बफर नहीं कर रहा। बच्चों वीडियो बफर कर रही क्योंकि मेरे सामने बफर नहीं कर रही वीडियो। ठीक है, नहीं कुछ बच्चों का प्रॉब्लम है तो मे भी कुछ नेट इशू होगा, बट देन मुझे लग रहा है यहाँ पे एक्सीलेंट कनेक्शन दिखा रहा है, मेरे अपने डिवाइस पे वीडियो ठीक चल रही है तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। बट ठीक है, कुछ है तो देखते हैं यार, एक बार स्टार्ट करते हैं। ऑलरेडी हमने शाम का टाइम थोड़ा सा वेस्ट कर दिया है। Everything is good, everything is good, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो पॉलीमर्स को जैसे मैंने स्टार्ट किया था शाम को, polymers would be poly into monomers, poly into monomers. तो अगर मेरे सारे मोनोमर्स सेम हैं, अगर मैं सेम मोनोमर से बना हूं या मैं मोर देन वन मोनोमर से बना हूं, या तो मैं एक मोनोमर से बना हूं या मैं मोर देन वन मोनोमर से बना हूं। तो अगर मैं एक मोनोमर से बना हूं तो आप मुझे बोलोगे होमोपॉलीमर। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, बच्चे बोल रहे हैं पैन से स्टार्ट करना है, अभी दो मिनट में पैन अपने आप आ जाएगा, बस दो मिनट करते हैं। और मोर देन वन मोनोमर को हम बोलते हैं कोपॉलीमर, ठीक है, को कोपॉलीमर। लेकिन पॉलीमराइजेशन स्टेप, लेकिन पॉलीमराइजेशन स्टेप दो टाइप का है, एक एडिशन पॉलीमराइजेशन और एक कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। एक एडिशन पॉलीमराइजेशन, एक कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। हमने स्टार्ट किया था एडिशन पॉलीमराइजेशन से। हाँ जी सजल, यूट्यूब पे चलेगा SAKSHAM Batch, लेकिन यूट्यूब पे बस क्लासेस होंगे, उसकी क्विजेज, उसके क्वेश्चन डिस्कशन, वो सब कुछ ऐप पे ही होगा। यूट्यूब पे उसकी क्लासेस होंगी जो हर बच्चा अटेंड कर सकता है। बट SAKSHAM Batch की जो बाकी फैसिलिटीज़ हैं, यू आई टी एस या डिस्कशंस ऑन द क्वेश्चंस, वो सिर्फ ऐप पे ही होगा, ठीक है। एडिशन पॉलीमर्स का सबसे मैंने एग्जाम्पल लिया था, सबसे पहले सबसे पहले हमने लिखा था पॉलीथीन, जो हमने स्टार्ट किया इसका नाम क्लियर था poly into ethene, poly into ethene, and very very clear C H two double bond C H two plus C H two double bond C H two, and जो भी ऐसे बहुत सारे होंगे, यहाँ पे भी ऐसा कुछ होगा तो ये यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा, ये यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा, ये यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा। तो what I get is C H two single bond C H two to the power N, to the power N, ठीक है, C H two single bond C H two. तो ये हो गया मेरा मोनोमेरिक यूनिट, ये हो गया मेरा मोनोमेरिक यूनिट। एक छोटी सी बात ध्यान रखेंगे, एक छोटी सी बात ध्यान रखेंगे कि मेरे सिलेबस के सारे पॉलीमर्स, मेरे सिलेबस के सारे पॉलीमर्स इथीन से डिराइव्ड हैं। समझ लीजिए, मेरे सिलेबस के सारे पॉलीमर्स इथीन से डिराइव्ड हैं। जैसे C double bond C H H H H, ये इथीन हो गया, ये इथीन हो गया। इसका पहला डेरिवेटिव है टेफ्लॉन, इसका पहला डेरिवेटिव है Teflon. What is Teflon? Sir आप चारों हाइड्रोजन्स को फ्लोरीन से रिप्लेस कर दीजिए, आप चारों हाइड्रोजन्स को फ्लोरीन से रिप्लेस कर दीजिए। होगा क्या? मैं लिखूंगा C F two double bond C F two, tetra fluoro ethene, tetrafluoroethene. चारों उसको आप फ्लोरीन से, चारों हाइड्रोजन्स को रिप्लेस कर दीजिए। What I get is tetrafluoroethene. और अगर इसका मैं पॉलीमराइजेशन करूंगा तो what I get is C F two single bond C F two, दोनों तरफ एक एक बॉन्ड इंटू एन। ये इसका हो गया Teflon is P T F E. क्या? पॉली टेट्रा Polytetrafluoroethene, polytetrafluoroethene. आशा, एक ही क्वेश्चन को बार बार पूछने से नहीं होगा। आपको ऑलरेडी SAKSHAM Batch का टाइमिंग अगर आपने नहीं पढ़ा है डिस्क्रिप्शन में, तो SAKSHAM Batch की क्लासेस शाम को छः बजे से आठ बजे तक होंगी। जैसे अभी क्लासेस हो रही हैं वैसे ही क्लासेस होंगी शाम को छः बजे से सेवन थर्टी, एट ओ क्लॉक, जितना रिक्वायर्ड स्लॉट होगा उतनी बजे तक। ठीक है, ग्रेट। मेरा तीसरा एडिशन पॉलीमर था पैन, जो था पॉली अक्रीलो, पॉली अक्रीलो नाइट्राइल, अक्रीलो नाइट्राइल, नाम पॉली अक्रीलोनाइट्राइल। लेकिन सर ये इथीन से कैसे लिंक्ड है? तो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन में आप दो हाइड्रोजन को कुछ मत करिए और एक हाइड्रोजन की जगह पे लगा दीजिए सी एन। इसका नाम है अक्रीलोनाइट्राइल, अक्रीलोनाइट्राइल। अब इसका जो पॉलीमर बनेगा बहुत ध्यान से देखेंगे बच्चों, नाम है इसका H two C double bond C H ऊपर सी एन। जब इसका पॉलीमराइज ये होगा तो आप यहाँ से एक सिंगल बॉन्ड डालोगे H two C C H, यहाँ पे एक single bond C N, and this is my PAN, this is my polyacrylonitrile, polyacrylonitrile. ठीक है, ये हमारा तीसरा एडिशन पॉलीमराइजेशन है। चौथा मैं नाम आपको बताऊंगा styrene, styrene, the fourth is styrene. Styrene क्या है सर? स्टाइरीन जुड़ा होगा, आप इथीन, इथीन था ये, दिस वाज इथीन, आप इथीन के एक हाइड्रोजन को हटा दो और उस हाइड्रोजन की जगह पे एक फिनाइल रिंग लगा दो, इसका नाम हो गया styrene. Replace one hydrogen, replace one hydrogen with phenyl ring, ये बन गया स्टाइरीन। ठीक है, ये बन गया स्टाइरीन। इसका मोनोमर कैसे होगा बहुत ध्यान से देखेंगे। फिनाइल रिंग पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है मोनोमर में। सी एक बॉन्ड ये यहाँ पे बनाएगा, एक बॉन्ड ये यहाँ पे बनाएगा, यहाँ पे ऑलरेडी सी एच तो है ही, सी एच टू, और ये हो जाएगा एन। ये होगा स्टाइरीन, पॉलीस्टाइरीन।
अमन बन जाएगा आपका काम, पॉलीस्टाइरीन, ठीक है। तो क्या क्या हो गया हमारे पास, पैन हो गया, टेफ्लॉन हो गया, स्टाइरीन हो गया, पॉलीथीन भी हो गया। और कुछ स्ट्रक्चर जो मेरे सिलेबस में आएंगे, स्ट्रक्चर्स की बात कर लेता हूं। एक नाम आएगा ब्यूना, जिसका मतलब होता है buta one comma three diene, buta one comma three diene. ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है मेरे पास। क्या है, एक buta one comma four one comma three diene, एक दो तीन चार buta one comma three diene हो गया, C H two C H C H C H two, ये स्ट्रक्चर है। लेकिन जब मैं इसका पॉलीमर बनाऊंगा, जब मैं इसको पॉलीमर बनाऊंगा तो देखिए क्या होगा, यहाँ पे H two C single bond C H, क्योंकि देखिए यहाँ से एक बॉन्ड आएगा, यहाँ से एक बॉन्ड आएगा, ये यहाँ जाएगा और ये यहाँ जाएगा। तो बहुत ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे एक बॉन्ड आया, एच टू सी लिखा, सिंगल बॉन्ड सी एच, यहाँ डबल बॉन्ड सी एच आ गया, ये single bond C H two और ये आ गया टू द पावर एन। ये हो गया मेरा ब्यूना का पॉलीमर, ब्यूटा वन थ्री डाइइन का पॉलीमरिक वर्जन हो गया ये चीज। लेकिन मेरे पास दो तीन नाम आएंगे, मेरे पास दो तीन नाम आएंगे। क्या आएंगे, क्या आएंगे? एक आएगा ब्यूना एस और एक आएगा ब्यूना एन। ब्यूना एस का मतलब है buta one comma three diene and plus S का मतलब है स्टाइरीन, एस का मतलब है स्टाइरीन। हाँ, स्पेलिंग गलत हो गई, स्ट्राइन लिख दिया मैंने, spelling has to be styrene, styrene. Buna N में ब्यूना का मतलब तो सेम है और एन का मतलब है पैन, पॉलीअक्रिलोनाइट्राइल। तो ये जो चीजें हैं ये मेरे सिलेबस में आने वाली हैं, buta one three diene and S, तो ब्यूना एस, ब्यूना एन, ये भी मेरे सिलेबस में आएगा। एट द सेम टाइम एक छोटी सी चीज मैं आपको और समझाता हूं जो कि बहुत अच्छी बात है। अच्छी बात ऐसा है कि बच्चे जब मैं बनाऊंगा आपके कंडेंसेशन पॉलीमर्स, अभी से समझ लीजिएगा, अभी जब मैं बनाऊंगा कंडेंसेशन पॉलीमर्स, मेरे पास दो टाइप के कंडेंसेशन पॉलीमर आएंगे। एक आएगा अमाइड जैसा, पॉलीअमाइड, पॉलीएमाइड बना कैसे? पॉलीएमाइड बना एसिड प्लस अमाइन से। जैसे अभी बनेगा नाइलॉन सिक्स सिक्स। अभी मैं आपको समझाऊंगा अभी सही, I will tell you how this is going on. Nylon six six and एक होगा मेरा एस्टर वाले ग्रुप में, और एस्टर वाले ग्रुप में वो किससे बनेगा? अल्कोहल प्लस एसिड से। अल्कोहल प्लस एसिड से। हाँ जी सूरज, आप सही बोल रहे हो, अवेलेबल होगा अल्कोहल प्लस एसिड से। इस केस में भी जब एसिड और अमाइन है, ये माइनस एच टू ओ करेंगे, प्लीज समझिएगा। जैसे एक एग्जाम्पल देता हूं बच्चों, एक ये है सी ओ ओ एच और एक ये है एन एच टू। जब ये दोनों मिलके बॉन्ड बनाने वाले हैं तो अमाइड में एसिड का ओ एच और बेस का एच जाता है। एसिड का ओ एच और एन एच टू का एच जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा C double bond O N H और ये, ये होता है अमाइड, ये होता है अमाइड, ठीक है। और अल्कोहल और एसिड जब मैं बनाऊंगा, फॉर एग्जांपल ये ओ एच है और यहाँ पे आपका एसिड आ गया ये, तो एसिड का, अ, अल्कोहल का एच और एसिड का ओ एच, अल्कोहल का एस एच, अ, अल्कोहल का एच, इसको ध्यान रखेंगे, अल्कोहल का एच और एसिड का ओ एच निकल गया तो क्या बनेगा? ओ, और ये होता है एस्टर वाला फॉर्म, ठीक है, ये होता है एस्टर वाला फॉर्म। इतनी सी बात समझ आएंगे। ये होता है एस्टर वाला फॉर्म जहां अल्कोहल से एच निकलेगा और एसिड से ओ एच, ठीक है। तो एसिड का सी ओ और अल्कोहल का ओ ऑलरेडी बचा हुआ है, तो ये हमारा काम हो जाएगा। ये बात ध्यान रखनी चाहिए। इसके अलावा, इसके अलावा मैं आपको ये बता देता हूं, यहां पे एक नाम आएगा डैक्रॉन, ठीक है, मेरा वो एस्टर वाला पॉलीएस्टर पॉलीमर है ये Dacron. Dacron is actually polyester polymer, लेकिन nylon six six is actually polyamide polymer. और ऐसे क्लासेस में मैं इसको बांटूंगा। मैं आपसे नेचुरल रबर की बात भी करूंगा, आइसोप्रीन, नियोप्रीन, इन सब की बातें भी मैं आपसे इस चैप्टर में करने वाला हूं।
ठीक है, लेकिन छोटी सी बात, बहुत छोटा सा डिफरेंस है, याद रहे, मेरे सिलेबस में दो टाइप के पॉलीमराइजेशंस हैं, एडिशन पॉलीमराइजेशन और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। एडिशन और कंडेंसेशन, एडिशन पॉलीमर कोई साइड प्रोडक्ट नहीं निकलता, लेकिन कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन थोड़ा सा साइड प्रोडक्ट निकलता है। जैसे एच टू ओ निकल रहा है मेरे गिवन रिएक्शंस में, एन एच थ्री निकल सकता है, कोई भी छोटा प्रोडक्ट उसको एज अ साइड प्रोडक्ट वो निकल सकता है। ठीक है, इतनी सी बात क्लियर हो गई है, ग्रेट। ठीक है, इतनी सी बात समझ आएगी। अब हम फटाफट से मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना आसान सा ये चैप्टर है जिसको आपको करने वाले हैं। ये बातें मैंने आपको पहले बता दी कि आपको natural rubber, natural polymer, semi synthetic और सिंथेटिक, इस बारे में बात कर चुके हैं, अभी डिस्कस नहीं करेंगे। टाइप्स ऑफ पॉलीमर एक एडिशन पॉलीमराइजेशन है। मैंने कहा था कि इसका मैकेनिज्म आपके सिलेबस में है, इसको मैं बोलता हूँ, इसको मैं बोलता हूँ फ्री रेडिकल से प्रोसीड हो रहा है ये, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से ये प्रोसीड हो रहा है। और आप देखोगे बहुत ध्यान से तो ये होता है पेरोक्साइड की प्रेजेंस में, ये होता है पेरोक्साइड की प्रेजेंस में, क्योंकि जो पेरोक्साइड का ओ सिंगल बॉन्ड ओ है, हाँ जी सक्षम, सॉरी, हाँ जी सजल, सक्षम तो बैच का नाम है, सो सॉरी। ठीक है, जो पेरोक्साइड है उसमें जो ओ सिंगल बॉन्ड ओ है उसको टूटना है एज फ्री रेडिकल। ठीक है, और इसमें से जब सी ओ टू निकल जाएगा, जब सी ओ टू निकल जाएगा तो मेरा बचेगा C six H five dot. ध्यान रखिएगा कंपटीशन में आपके पास इस मैकेनिज्म के स्टेप्स में से ये पूछा जा सकता है कि which step is a wrong step, कि which step is a wrong step, ये पूछा जा सकता है आपसे। लेकिन छोटी सी बात यहां ध्यान रखेंगे कि अगर मेरे सारे monomers of addition polymers made by single monomeric is known as homopolymer, या टू और different monomers is known as copolymer. जैसे इसने यहाँ पे आपको बना के दिखाया, लेकिन हम डिस्कस बाद में करेंगे कि मेरा ब्यूटाडाईन है और स्टाइरीन है। देखिए ये यहाँ पे गया, ये यहाँ पे गया, राइट, और ये यहाँ पे गया, तो क्या बचा? देखिए C H two single bond C H double bond C H single bond C H two, फिर यहाँ पे बॉन्ड बनाया सिंगल बॉन्ड इस वाले कार्बन से जुड़ा जो मैंने आपको बताया था, इधर सी एच टू और एक तरफ सी सिक्स एच फाइव।
ठीक है, fine. The first one is polyethene. Addition polymers में सबसे पहले पॉलीइथीन है। दो टाइप के होते हैं, लो डेंसिटी और हाई डेंसिटी। इनका डिफरेंस कंपटीशन में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल प्रेशर है 1000 से 2000, टेम्परेचर है 500 kelvin. The low density polythene is obtained through free radical addition, highly branched structure है, ठीक है, स्ट्रेट चेन स्ट्रक्चर होगा यहाँ पे। Is inert and tough, inert and tough but flexible and poor conductor. High density में कैटलिस्ट, कैटलिस्ट लगाया है जिग्नर नाटा कैटलिस्ट। टेम्परेचर बहुत कम है, प्रेशर बहुत कम है। टेम्परेचर तो वही है 330 वाला, लेकिन प्रेशर है 7 एटीएम, मतलब वहाँ कितना था यहाँ कितना कम हो गया एटीएम में pressure. High density polythene linear structure होता है, has a density due to close packing. Such polymers are also called linear polymers, but then it is not that great also. आपको ये नहीं चाहिए, आपको ये चीज़ नहीं चाहिए होगी। Then I have Teflon, tetrafluoroethene, एकदम सेम चीज़ अभी मुझे मालूम हो गई, लेकिन टेफ्लॉन का यूज आपको टेबल में आएगा। टेफ्लॉन नॉन स्टिक सरफेस बनाने के काम आता है और यहीं से इसका क्वेश्चन भी आया हुआ है प्रीवियस ईयर्स में कि Teflon is actually use to make the non stick pans. Non stick crockery का जो नॉन स्टिक सरफेस है वो टेफ्लॉन से बनती है, ठीक है। अगला है पैन पॉलीअक्रिलोनाइट्राइल। सर मैंने एक हाइड्रोजन को सी एन से रिप्लेस कर दिया, जब वो पॉलीमराइज होगा उसका नाम हो जाएगा पैन, जब वो पॉलीमराइज होगा उसका नाम हो जाएगा PAN, but this is how it is. आगे देखते हैं, अगला है कंडेंसेशन पॉलीमर्स। इन शॉर्ट मेरे सिलेबस में एडिशन पॉलीमर्स बस इतना ही है, मेरे सिलेबस में एडिशन पॉलीमर्स बस इतना ही है, ठीक है। अब मैं आता हूं कंडेंसेशन पॉलीमर्स पे, बहुत ध्यान से देखेंगे बच्चे। सबसे पहला है डैक्रोनिया टेरिलीन, ये एस्टर है। एस्टर क्यों? देखो एक अल्कोहल और एक एसिड, एक अल्कोहल और एक एसिड, अल्कोहल का H और एसिड का OH, अल्कोहल का H और एसिड का OH, तो क्या होगा? इथाइलिन ग्लाइकॉल क्या होता है? C H two O H, C H two O H.
C H two O H, C H two O H. Alcohol और एसिड मिलके क्या बना रहे हैं वो आपका पॉलीएस्टर। लेकिन इस बारे में भी हम डिटेल में, बैकग्राउंड हमारा पूरा डिटेल में आने वाले भी दो पेजों के बाद। सबसे पहली क्लास उसने दी है हमें पॉलीअमाइड्स की। पॉलीअमाइड्स कैसे बने? पॉलीअमाइड्स कैसे बने? एसिड प्लस अमाइन के साथ, एसिड प्लस अमाइन के साथ। जैसे सबसे पहला नाइलॉन सिक्स सिक्स, ध्यान रखेंगे यहाँ डाई कार्बोक्सिलिक एसिड होगा और डाई अमाइंस होंगे। The example general method of preparation, diamines with dicarboxylic acid. Fine, diamines with dicarboxylic acid. ये वाला काम भी आपका खत्म हो गया। फिर आया नाइलॉन सिक्स सिक्स, मेरा पहला एग्जाम्पल। एक एक करके बात करते हैं। Six six because both monomers have six carbons each. Both monomers have six carbons each. Nylon six six क्या क्या है? एक का नाम है एडिपिक एसिड, एक का नाम है एडिपिक एसिड और एक का नाम है हेक्सामिथाइलिन डायमाइन, यानी कि छह कार्बन्स बीच में, एक एन एच टू इधर और एक एन एच टू इधर। एडिपिक एसिड क्या है? सी एच टू फोर बीच में सी ओ ओ एच और यहाँ पे सी ओ ओ एच, छह कार्बन्स हो गए। इन शॉर्ट छह छह कार्बन्स का ये जो है ये नाइलॉन सिक्स सिक्स के दो मोनोमर्स हैं, एडिपिक एसिड और हेक्सामिथाइलिन डायमाइन। बहुत ध्यान से देखेंगे बच्चों, एसिड का ओ एच गया और अमाइन का एच, प्लीज समझिए एसिड का ओ एच जाएगा तो क्या बनेगा, बहुत ध्यान से देखेंगे, लेफ्ट से बनाएंगे, ओ एच चला गया एक खाली बॉन्ड, सी बचा double bond O, C H two whole four, फिर ये सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ से बचा एन एच, वहाँ से आया C H two whole six, वहाँ से आया एन एच, एच चला गया and this to the power N. और अब आप इसको चेक कर लीजिए, you have N H, C H two six, N H C O, C H two four and C O. Same answer है, एकदम सेम आंसर, ठीक है। Nylon six six is a fibre containing nothing required. Then we have the second condensation polymer called as nylon 6.
Second condensation polymer that is nylon six. बच्चे मेरे सामने वीडियो बफर नहीं कर रही इसलिए मैं नहीं बता पाऊँगा, और मेरे सामने कनेक्शन स्पीड भी एकदम एक्सेलेंट दिखी है, तो जो मुझे सामने दिख रहा है मुझे उसी पे भरोसा करना पड़ेगा बच्चे। एडिपिक एसिड बच्चे ये है कि सी एच टू चार सी ओ ओ एच और सी ओ ओ एच, तो छह कार्बन्स का एसिड हो गया ना, क्योंकि एसिड की नेमिंग में तो एसिड वाला कार्बन भी जुड़ता है, तो ये छह कार्बन्स का एसिड हो गया एडिपिक एसिड। ठीक है, ग्रेट। कैप्रोलैक्टम देखते हैं बहुत ध्यान से। कैप्रोलैक्टम ऑलरेडी आप देखोगे तो ये सी ओ एन एच की फॉर्म में है, कैप्रोलैक्टम सी ओ एन एच की फॉर्म में है, तो जब मैं उसको हीट करूँगा तो वो यहाँ से टूट जाएगा, यहाँ से टूट जाएगा। और जैसे ये बनता है कि सी ओ अलग, यहाँ पे क्या है C H two C H two C H two C H two यानी कि five time C H two N H into N, and I get the answer nylon six six, nylon six. Nylon six का जो मोनोमर है उसका नाम है कैप्रोलैक्टम, उसका नाम है कैप्रोलैक्टम। ठीक है, कैप्रोलैक्टम। ये वाला काम भी खत्म हुआ। अमाइड्स में मेरे पास देखिए उसने यही दो बातें दी, एक नाइलॉन सिक्स सिक्स और एक नाइलॉन सिक्स, इसके अलावा कोई नाम इसने नहीं दिया यहाँ पे। अब मैं आ गया पॉलीएस्टर पे। पॉलीएस्टर पे पॉलीएस्टर क्या था? Polyester is alcohol plus acid, alcohol plus acid, fine. They are the, uh, these are the pre polycondensation products of dicarboxylic acids and diols. Dacron or terylene is the best known example. Terylene. Fine. Then we have phenol formaldehyde polymer, very very important. Phenol formaldehyde polymer पहले बनाएगा नोवोलैक, फिर वो बनाएगा बेकलाइट। फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर पहले बनाएगा नोवोलैक, फिर बनाएगा फॉर्मल, फिर बनाएगा बेकलाइट। एक एक करके समझेंगे यहाँ पे। जब मैंने एल्डिहाइड का ट्रीटमेंट किया है यानी कि एच सी एच ओ, कैसे पता? नाम ही है phenol formaldehyde. Phenol is benzene के ऊपर C H O H and formaldehyde is H C H O.
राइट। तो what we have is in the acidic और बेसिक मीडियम हाइड्रोलिसिस जब होगा तो यहाँ पे आएगा ऑर्थो पे या ऑर्थो और पैरा पे या ऑर्थो पैरा ऑर्थो पे, तीनों ऑप्शंस हैं, ऑर्थो पे, ऑर्थो पैरा पे, ऑर्थो पैरा ऑर्थो पे। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से। इसका जो ऑर्थो है, इसका जो ऑर्थो है वो जब आगे बॉन्ड बनाएगा, बहुत ध्यान दीजिए प्लीज, ये C H two O H है, ये सी एच टू है यहाँ पे, इसका ओ एच को गायब कर दिया गया है। देखिए ओ एच को गायब कर दिया गया है इसके, and then this cycle continues, is called as novolac, is called as novolac. यार वीडियो बफर कर रही है क्या यार? मेरे सामने नहीं कर रही। पैरा पे, ऑर्थो पैरा ऑर्थो पे, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से। इसका जो ऑर्थो है, इसका जो ऑर्थो है वो जब आगे बॉन्ड बनाएगा, बहुत ध्यान दीजिए प्लीज, ये C H two O H है, ये सी एच टू है यहाँ पे, इसका ओ एच को गायब कर दिया गया है ऑर्थो पे। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से। इसका जो ऑर्थो है, इसका जो ऑर्थो है वो जब आगे बॉन्ड बनाएगा, बहुत ध्यान दीजिए प्लीज, ये C H two O H है, ये सी एच टू है यहाँ पे, इसका ओ एच को गायब कर दिया गया है ऑर्थो पे। बहुत कोई लैग नहीं कर रहा मेरे बच्चे। My majority students are saying it is not buffering. I am so sorry for this, but थोड़ा सा रखना पड़ेगा यार, ठीक है। तो मैं क्या बता रहा था आपको कि जब आप फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड की बात कर रहे हैं तो फॉर्मल्डिहाइड एज अल्कोहल यहाँ पे भी आया, यहाँ पे भी ऑर्थो पे, ऑर्थो पैरा पे और ऑर्थो पैरा ऑर्थो पे। और जब वो पॉलीमराइज होने लगा तो उसके ऑर्थो से देखिए सारे उसमें ओ एच ओ एच गायब कर दिए, ओ एच ओ एच गायब कर दिए, यानी कि ऊपर तो रहा ओ एच, फिनॉल तो रहा, बट फिनॉल के ऑर्थो पे सिर्फ सी एच टू बचा, सिर्फ सी एच टू ही बचा, ठीक है। Novolac on heating gives formaldehyde, ये नोवोलैक है, on heating with formaldehyde undergoes cross linking to form an infusible Fine. It is thermodynamic, uh, thermosetting polymer which cannot be reused, यानी कि Bakelite cannot be melted and used again. Why? Because it cannot be melted, because it's a thermo, thermosetting polymer. Fine, it's a thermosetting polymer. जब आगे चलेंगे आप देखेंगे बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से कि सबसे पहले आपने ये देखिए, सबसे पहले आपने ये बनाया था, फिर दूसरे का जब आपने क्रॉस लिंकिंग बनाई, यानी कि पैरा वाले सी एच टू से डील करने आए हैं इस बारी आप, पहल पैरा वाले शेड्यूल से, पैरा वाले कार्बन से आप डील करने आए हैं इस बारी, तो पैरा वाले कार्बन ने बॉन्ड बनाने की कोशिश करी है। इससे आपको पूरा के पूरा एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग नेटवर्क में, जिसको हम ये बोलते हैं कि उसको मेल्ट करके फिर से यूज़ नहीं कर सकते, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक्स का नाम भी दिया गया उसको। तो हमारी जो, जो हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो बेकलाइट की, वो है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। फिर अगला है melamine formaldehyde polymer. Melamine is basically benzene type का स्ट्रक्चर है, लेकिन हर जगह ऑल्टरनेट पोजीशंस पे एन दे दिए गए हैं। प्लीज समझेंगे, it's carbon carbon nitrogen carbon nitrogen and this is all. Double bond between, double bond between 1 2 and 3, this is called as melamine. और जिस पे एन नहीं है उस पे एन एच टू, ठीक है, डन है। इतना सिंपल है, इसको तो याद करने की कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है, इतना तो सिंपल है। उसके बाद देखिए बच्चों, एच सी एच ओ जब ट्रीट कर रहा है तो यहाँ पे सी एच टू ओ एच बन के मैं इस एन एच टी के साथ जुड़ जाऊंगा और मेरा बनेगा इंटरमीडिएट। अब सेम चीज़ यहाँ पे होगा कि यहाँ से भी एच निकल गया, यहाँ से भी एच निकल गया और वहाँ पे सी एच टू ओ एच का ओ एच निकल गया, and what I get is melamine. और ये है बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि ये अनब्रेकेबल क्रॉकरी के काम आता है। अनब्रेकेबल क्रॉकरी होने की ये काम आएगा क्या चीज, मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर, ठीक है, मेलामाइन बना दिया आपने। आगे चलते हैं, आप आ गए को पॉलीमर्स पे। बहुत बहुत सिंपल चैप्टर, बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा चैप्टर क्या, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहला मैंने आपको बताया वन थ्री डाइन स्टाइरिन का नाम है ब्यूना, ब्यूना एस बोलेंगे इसको, कहीं लिखा भी होगा इसने बट कोई बात नहीं, ब्यूना एस। रबड़ में, रबड़ का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जो नेचुरल रबड़ है उसका मोनोमर है आइसोप्रीन। काम की बातें करेंगे, नेचुरल रबड़ का मोनोमर है आइसोप्रीन और सिंथेटिक रबर का जो मेरा नियोप्रीन है और मेरा ब्यूना एन है, एक एक करके बात करते हैं, पहले यहाँ देखेंगे नेचुरल रबर में प्रॉब्लम क्या है। इधर आते हैं सबसे पहले, देखिए नेचुरल रबर में प्रॉब्लम है कि become soft at high temperatures and brittle at low temperatures, यानी कि रबर जो रूम टेम्परेचर पे है वो इलास्टिक तो है, लेकिन जब थोड़ी सी गर्मी हो जाएगी तो वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। इस ट्रीटमेंट से उसको बचाने के लिए, यानी कि उसको थोड़ी सी प्रॉपर्टीज उसको इंप्रूव करने के लिए वो क्या करते हैं, Uh, it is soluble in non-polar solvents and is not, uh, to improve upon the physical properties, a process of vulcanization is carried out. कुछ भी नहीं करते। This process consists of heating a mixture of raw rubber with sulfur and an appropriate additive at a temperature range. This on vulcan sulfur forms cross links at the reactive sites and thus the rubber gets stiffened. So basically burning natural rubber in the presence of sulfur to play with the physical properties is called as vulcanization of rubber. ठीक है, रेसिन इंटरमीडिएट पूछ रही है सुनिधि, रेसिन इंटरमीडिएट कुछ नहीं था बच्चे, रेसिन इंटरमीडिएट वो था कि जब मेरा सिर्फ एक NH2 ग्रुप, कि यहाँ पे तीन NH2 ग्रुप थे, कि जब तक मेरा सिर्फ एक NH2 ग्रुप ने एल्डिहाइड से बॉन्ड करने की कोशिश की थी, देखिए ये अनटच्ड है, ये अनटच्ड है, अनटच्ड, अनटच्ड, लेकिन एक NH2 ने CH2OH बनाने की कोशिश करी है, तो ये वाला काम हमारा ये होता है इंटरमीडिएट की एक पे अटैक हुआ, उसके बाद इसने भी यहाँ पे बॉन्ड बना लिया, इसने यहाँ से H दे दिया, यहाँ से H दे दिया, तो it becomes into N. Fine, great. So ये वाला काम भी आपका खत्म होता है। यहाँ पे आ गए। अब आप डेफिनेशन है वल्कनाइजेशन की, एक सिंथेटिक रबर आ गए जिसमें हम सबसे पहला नियोप्रीन, नियोप्रीन है, नियोप्रीन है क्या, नियोप्रीन इज, ये देखिए नियोप्रीन तो पॉलीमर का नाम है, उसका मोनोमर है two chloro one three butadiene. समझिए ब्यूटाडाइन एक दो तीन चार वन थ्री ब्यूटाडाइन। क्या करना है, two chloro and this is the answer, two chloro answer आ गया। ये क्या है मेरा नियोप्रीन। नियोप्रीन के मोनोमर का क्या नाम है, अगेन नियोप्रीन का मोनोमर, नियोप्रीन का मोनोमर क्लोरोप्रीन, क्लोरप्रीन, क्लोरोप्रीन। नियोप्रीन का monomer is chloroprene. Buna N already हम पढ़ चुके हैं, it's buta one three diene and N का मतलब है पैन, पॉलीअक्रिलोनाइट्राइल। ये रहा, बहुत सिंपल, ये बॉन्ड यहाँ आएगा, ये यहाँ आएगा, ये यहाँ जाएगा, and this is how it is. C C H two single bond, then C H C H double bond gets shifted, so C H double bond C H, then we have CH2, then we have CH2. In this family we have, in this family we have CH2 here, CH2 here, CH here, and this bond goes here, CH here, and you are done. So simple that you don't have to remember. हाँ जी आशा जी पूरा पढ़ाएंगे, ठीक है। Next is molecular masses of polymers. आ गया चैप्टर खत्म होने की कगार पे ही आ गया ये तो, कि पॉलीमर में दिक्कत क्या है कि पॉलीमर्स एनवायरनमेंट डिग्रेड नहीं कर पाता, लेकिन बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर में सबसे पहला है P H B V, poly beta hydroxy butyrate को beta hydroxy valerate, P H B V. What it says, what it says, aliphatic polyesters are one of the important classes. सबसे important beta hydroxy butyrate, beta hydroxy valerate. समझेंगे क्या, एक मोनोमर है हाइड्रोक्सी ब्यूटानोइक एसिड, समझेंगे अगेन ब्यूटानोइक एसिड इज एक दो तीन चार, उस पे एसिड, और थ्री हाइड्रोक्सी एक दो तीन, तीन पे ओ एच, आंसर आ गया। थ्री हाइड्रोक्सी पेंटानोइक एसिड एक दो तीन चार पाँच, थ्री पे hydroxy pentanoic acid. Fine, then we have this P H B V. कैसे, कैसे हुआ ये, ये हुआ ऐसे है, बहुत ध्यान रखेंगे बच्चों, एक एसिड और एक अल्कोहल, एक एसिड और एक अल्कोहल ने मिलके एस्टर बनाने की कोशिश करी है। एसिड और अल्कोहल मिलके H2O गायब किया गया है and the second part is nylon two nylon six and see this chapter goes over. Actually इस चैप्टर में इतना सही काम है करने को। फटाफट से टेबल पढ़ लेते हैं। प्रोपीन तो प्रोपीन रहेगा, नॉर्मल है एकदम। पॉलीस्टाइरीन स्टाइरीन रहेगा खत्म। विनाइल क्लोराइड इज पीवीसी, ये चीज़ रहेगी। यूरिया फॉर्मल्डिहाइड ये पीछे नहीं बना था, यहाँ से बहुत बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए हैं यूरिया फॉर्मल्डिहाइड पे। Then we have bakelite, phenol formaldehyde polymer, and this is total what the chapter is. इसके अलावा इस चैप्टर में करने के लिए कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। हम्म, अब बच्चे लड़ रहे हैं कि पहले पढ़ लेते हैं, पहले ये कर लेते हैं, बट ठीक है, इंपॉर्टेंट ये है मेरे बच्चों कि अब आपको बस एक बार इसको रीड करना है। जो स्ट्रक्चर्स हमने मार्क करे हैं एक बार आपको खुद बनाने हैं और आपका काम बहुत बहुत प्यारे तरीके से ख़त्म हो जाएगा, बहुत ही प्यारे तरीके से काम ये वाला ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, जो मैंने पहले पढ़ाया था वो ये था इन द आफ्टरनून सेशन, मतलब पॉलीमराइजेशन जो प्रोसेस है of formation of polymers from respective monomers is called as polymerization. Natural rubber, semi-synthetic rubber and synthetic, and this is all जो मैंने आपको पढ़ाया है। इसके अलावा इस चैप्टर में कुछ है ही नहीं, इसलिए फटाफट से अब हम कर लेते हैं क्विज स्टार्ट। फटाफट से अब हम कर लेते हैं क्विज स्टार्ट, ठीक है। और क्विज स्टार्ट करने के लिए मेंटी डॉट कॉम आप बच्चे खोलेंगे। आज हमारे पास बहुत अच्छा काउंट ऑफ स्टूडेंट्स है। मेंटी डॉट कॉम सब बच्चे खोलेंगे। आज का कोड है 6904, आज का कोड है 6904 0216, 6904 0216। स्क्रीन में आपसे शेयर।
ऑल राइट, अभी आवाज़ आ रही है? ऑल राइट, अभी आवाज़ आ रही है? Fine fine fine, great. So the code for today is six nine zero four zero two one six, six nine zero four zero two one six. जल्दी से सब बच्चे मेंटी डॉट कॉम खोल लीजिए। Vedanti Menti dot com website खोल लीजिए। Everyone Menti dot com website खोल लीजिए और six nine zero four zero two one six जल्दी से करेंगे सब बच्चे भाई, जल्दी से। एवरीवन क्विक, जल्दी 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 जल्दी। अभी पचास बच्चे जुड़ने बाकी हैं, जल्दी से। I am students अभी तक नहीं। Everyone quick quick quick. Shabnam, हर वो चीज़ जो एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है, चाहे वो NCERT में है या किसी और बुक में है, SAKSHAM Batch में वो चीज़ पढ़ा दी जाएगी। But again for bio and chemistry NCERTs are the most important source of questions, तो वो चीज़ आपको किया ही जाएगा। हाँ जी मोहम्मद अली, सिक्स नाइन ज़ीरो फोर। एवरीबडी जल्दी से, अभी मेरे पास और दस बच्चों की कमी है, बच्चे चैट बॉक्स में ज़्यादा हैं, बच्चे मेंटी क्विज में कम। चैट बॉक्स छोड़ के क्विज ज्वाइन करिए फटाफट से।
Quick quick quick. चलिए अब क्विज स्टार्ट करते हैं। We have now good amount of people for the quiz. हर कोई मेंटी डॉट कॉम वेबसाइट पे क्लिक कर ले, Menti dot com, Menti dot com website खोल ले और उसके बाद कोड डाल दीजिए six nine zero four zero two one six. Leaderboard towards the end of the quiz.
Everyone very very quick, बहुत अच्छे काउंट में हमें आंसर्स मिल रहे हैं, एक्सेलेंट।
Last question of the sequence. बहुत बहुत बढ़िया नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के responses. I am so much happy for all of you. Last question on the board. Hmm.
All right, so Abarrum is the topper today. Then we have very, very close people. Safia is very close. Then Tushar, if I can read the name, Tushar, Abhi, Saina, Taruna, they are very, very close. Right, so very, very, very close. Hmm. बहुत शानदार, बहुत शानदार। बच्चे ये बता रहे हैं कि उनकी रैंक कहाँ से कहाँ गई है। बहुत शानदार। Finally second, Abhishek is finally second. Sunidhi very very good, पंद्रह हज़ार स्कोर है आपका, one four seven double nine, great. I am Tushar at four, ठीक है मॉन्टेज आप तुषार एट फोर होंगे। Great great great, fifty four to fifth. कोई बात नहीं अचीवर, आप प्रैक्टिस करिए। Anybody who has not scored a good rank, आपने ये चीज़ रियलाइज़ कर ली होगी कि पॉलीमर इतना छोटा चैप्टर है कि आपको टेंशन लेनी ही नहीं है। सही बात है कि नहीं? थर्टी फाइव फोर्टी मिनट्स में तो चैप्टर हमने ही पूरा कर दिया, ठीक है। तो आप इस चैप्टर को आज रात को ही, अभी बस वीडियो ख़त्म करके इसको एक बार NCERT रीडिंग कर लीजिए, NCERT के क्वेश्चंस कर लीजिए, और जब आप कल सुबह उठ के इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बनाएंगे तब जो टर्म्स आपको बुक में नहीं मिलती, जैसे देर आर स्टूडेंट्स राइटिंग कि सर कुछ टर्म्स ऐसे हैं जो NCERT में है ही नहीं, उन बारे में भी बताइए। मैं आपको सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि पहले आप NCERT first line to last line अच्छे से पढ़ लीजिए, NCERT के क्वेश्चंस करिए, फिर आप प्रीवियस ईयर जब क्वेश्चन करेंगे जो उसमें एक ऐसा वर्ड आए कि ये तो NCERT में था ही नहीं, फिर उसका सोल्यूशन देखिए, क्योंकि आपको ऐसे वर्ड्स मिलेंगे ही नहीं जो आपको दिक्कत देंगे। There can be two three terms in two hundred questions जो आपको लगे यार ये तो बड़ी मुश्किल हो गया यार, ये तो मतलब मुझे पता होना चाहिए, देन डू दैट. लेकिन उस बारे में टेंशन लेके तो कुछ भी नहीं होगा, इसलिए आप इसको स्टार्ट कर लीजिए।
Congratulations to everyone who has scored good. Anybody who could not be as great as he or she wanted to be, कल भी हमारा क्विज है, कोई दिक्कत नहीं है। और अब तो हमारा SAKSHAM Batch के साथ हर जिस दिन केमिस्ट्री क्लास होगी शाम को छः से आठ बजे तक, नेक्स्ट डे उसका फिर से क्विज होगा। क्विज मतलब हम previous year questions, hundred questions each chapter discuss भी करेंगे। मैंने ऑलरेडी पाँच चैप्टर्स के हंड्रेड क्वेश्चंस दे भी दिए हैं उस बंदे को पीपीटी बनाने के लिए। So it's gonna be very very good for us. अब अगर आप केमिस्ट्री के सौ सौ क्वेश्चंस हर चैप्टर में से करना शुरू कर दोगे तो फिर तो आपकी रैंक इंप्रूव होनी ही है, राइट? ठीक है, तो चलिए आप आराम से अब आराम कर लीजिए। पॉलीमर चैप्टर कोशिश करिएगा आज रात को ही पढ़ के सोइएगा, नहीं तो कल सुबह सुबह पढ़ लीजिए, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि कल शाम को हमारा केमिस्ट्री हैकाथॉन का लास्ट सेशन है जो chemistry in everyday life. But वो भी हमें पता है कि सिर्फ बहुत बहुत नकली चैप्टर है chemistry in everyday life. Biology point of view से कुछ कुछ बातें आपको वहाँ अच्छी लगेंगी, antibiotics, analgesics, anti fertility drugs, tranquillisers, सारे नाम उस चैप्टर में आपको मिलेंगे। बट केमिस्ट्री व्यू पॉइंट से वो चैप्टर कोई खास अमेजिंग लगता नहीं है। बट उसको ख़त्म करके तो हम टुडे, येस्टरडे एंड टुमारो, इन तीन दिनों में क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री के NCERT के लास्ट के तीन चैप्टर्स पूरे ख़त्म कर चुके होंगे। ठीक है, सो दिस नाइन कितना शायद एट डेज़ की जर्नी हमने करी है, सेवन एट डेज़ की। मे बी ये जर्नी बहुत अच्छी रही होगी हमारे लिए। कल इस बारे में और डिटेल में चर्चा करेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा पॉलीमर्स को ख़त्म करिए और इस टेंशन से भी मुक्त जाइए। ठीक है, चलिए take care, have a nice day. I am so sorry जो आज शाम को हमें इनकन्वीनियंस हुई, तो आज हमें दस बज गई, नहीं तो फिर हमें दस नहीं बजनी थी। तो बट ठीक है, कभी-कभी हो जाता है, and then we'll take care about it the next time for sure. ठीक है, चलिए students, take care, all the best, God bless you and good night, bye bye.